एक डिजर्टेट आइलेंड पर हस्बंड वाइफ और स्टेंजर एदिनों वस जाते हैं यहाँ पर कोई भी नहीं तो कोई रूल्स भी नहीं आज के हमारी मुवी में कुछ सूपर नैशरल इलिमेंट्स भी है इसका नाम है सर्वाइवल आइलेंड जो 2005 में रिलीज हुई थी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट्स जरूर कर दीजे इसे चानल को सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी दरीके एक्स्पनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि हमारी में गैरेटर इस ग मैंनेशन स्टाट है Maynule इसे मिलते है इसी बोट पर काम करता है जेनिफर की फ्रेंड मैनेशन को देखा और हो कहती है कि यह कितना हैंडस है उसकी फ्रेंड भी मेर्ट है तो जैनिफर उसे कुछ भी करने के लिए मना करती है यह सब डेक पर ही थे तब ही मैनिफर की गल्फ्रेंड उसे मिलने के लिए आई इन में जगडा स्टार्ट हो गया था वो उसे मार रही थी चिला रही थी तो मैनिफर भी उसे स्लैब करता है यह चीज जैक को अच्छी नहीं लगी यह उस लटकी को बजाने के लिए जाने वाला था पर जैनिफर उसे रोक लेती है कहती है कि उनकी बीच में है हमें इसमें नहीं गुषना चाहिए जैक को मैनुल पसंद नहीं रात में जब इस सब एक साथ थे तो ड्रिंक कर रहे थे जैक मैनुल को देखता है तो उसे भी कहता है तुम भी हमारे साथ ड्रिंक करो तुम्हारा गुस्सा शान्त हो जाएगा चान बुचका जैक उसे छिटाने के कोशिश कर रहा था तो मैनुल इसे इग्नोर कर देता है इसी के पैरलल में मैनुल की गल्ट्रेंड को उम फेस से देखते हैं इस बार उसने बहुत याजीब से कबड़ बेहने हैं उसके पूरे हाथोबर ब्रेसलेट्स हैं जैसे हो कोई रिचुल कर रही हो फिर राउन पर भी बहुत सारे साइन्स बनाय हुए थे उसने फिर फ्रीज में से कुछ डॉल्स निकाली उसके पास मैनुल का फोटो था तो उसे पकड़ कर डांस करने लग गई वो इमेजिन करती है जैसे उसी के साथ डांस कर रही हो वो एक डॉल लेकर ग्राउन पर बने होए स्टार की बीचों भी चरग देती है नेक्सिन में जब जैनिफर और जैक अपने रूम में आये तो मैनुल कुन का आवाज आ रहा था इनके रूम साइड में ही थे ये दोनों इंटिमेट होने लगते है मैनुल सब कुछ सुन रहा है इंटिमेट होते होते ही जैक को जेनिफर में मैनुल की गल्परेंड दिखती है इसी के parallel में मैनुल की गल्परेंड ने डॉल को मारा और चोट मैनुल को आई इसका मतलब है उसने रिच्वाल करकर मैनुल की सोल उस डॉल में डाल दी है अब वो उसे जैसा जाहे वैसा नचा सकती है नेक्स डे स्विमिंग पर जैक ने मैनियूल से कुछ बीर स्वंग आई थी बहुत टाइम हो गया पर फिर भी मैनियूल उसे इग्नोर कर देता है जब बोड का कैप्टन जैक के पास आया तो जैक ने इस बारे में कम्प्लेंड की जैक कहता है कि मैनियूल को मुझसे कुछ प्रॉलम है कैप्टन इस बात से गुसा हो गया था तो मैनियूल पर भी बहुत छीट जाता है मैनियूल कहता है उसे ही मुझसे कुछ प्रॉलम है मैंने तो कुछ भी नहीं किया कैपिनों से कहता है वो जो भी कहेगा वो तुमें करना पड़ेगा मैने उनको और भी गुसा आ गया वो इस जौब छोट देता है गुसे गुसे में जाते हुए अपना आपरन उसने बरनर पर डाल दिया था इसी वज़े से आग लग गई इस वर किसी का भी ध्यान नहीं था फिशिंग करते करते हिनों ने नोटिस किया कि बोट पर आग लग चुकी है जल्दी से सब लोग लाई बोट में बैट जाते है रात में बारिश हुई तुफान आया था इस वज़े से लाई बोट बरबात होके हरो कोई पानी में गिर गया था मूवी के फर्स में हमने देखा जैनिफर देर्दी देर्दे किनारे तक आई थी यह इसी के बाद का सीन था अब वो किनारे पर रेश्ट कर रही थी उसके साथ कोई भी नहीं था उससे कोई दिखा तो उसके पास वो भागती भागती गई उसे डायर के लिए कैप्टन की डेट बॉड़ी ही मिली वो रोने लगके तो भी मैनियूल उसके पास आ जाता है उससे भी बहुत बुरा लगा इस आलेंड पर इनके आलावा अब कोई भी नहीं है रात में भी ये दोनों एक साथ ही सोय थे यानि कि किसी को भी थंड ना लगे सुबा होने पर मैनियूल कुछ खाने की चीज़े ढोंडता है जेनिवर आकर उसे थैंक्यू कहती है कल रात उसे वाम रखने के लिए उसने उसे पूछा कि हमें कोई लेने के लिए आने वाला है मैनियूल कहता है कि हमारा कोई भी कॉन्टेक नहीं है हम गायव है ये भी किसी को पता नहीं जलने वाला एक बड़ी प्रॉब्लम में फर्स चुकी है कल रात बहुत थंड थी तो जेनिफर उसे पूछती है क्या हम फायर बना सकते है मैनियूल को पता है कि कितना भी ट्राय करे पर फिर भी स्टीक्स वगरा लेकर वो फायर नहीं बना सकते है मैनियूल ने कहा कि हम एक घर बना लेंगे रहे थे जेनिफर गहती है तुमने अपनी गर्फरेंड को क्यों मारा था ऐसा क्या हुआ है मैनियूल ने कहा कि वो मुझे मार रही थे सब के सामने उसने मुझे बेज़त किया इसलिए मैने उसे मारा वो प्रेगनेंट है और मुझे शादी करना जाती है जेनिफर बुश्टी कि इसमें गलत क्या है मैनियूल गहता है मुझे पता नहीं यह वो बेटा मेरा ही है या किसी और का जेनिफर उसे जज़ कर रही थी तो मैनियूल गहता है तुम मेरे बारे में सब को जान रही हो अपने बारे में कुछ भी नहीं बताती है तुम भी तुम्हारे हस्बन की तरह ही हो तुम्हारे पास पैसे है तो लगता है सब कुछ तुम बाई कर सकते हो तुम सिर्फ एक स्टूपीड लड़की हो जैनिफर को इस पर गुस्सा आ गया वहाँ से चली जाती है वो नूर थी तो मैनिफर को उसने मूडने के लिए कहा पर वो मूडता नहीं वो दिन बर उससे कुछ भी बात नहीं करती रात में मैनिफर को सौरी कहता है अगले सूपा जैनिफर भी बोलती है मुझे कुछ भी फाइट नहीं करना अबे दोनों यहाँ से फ्रेंड बन चुके है इने किनारे बर कोई भी फिश नहीं मिल रहा रीफ पर अगर मैन्योल जाए तो वहाँ पर उसे बहुत जारे फिश मिल सकते है पर बहुत ही रिस्की है और भी ही रिस्क लेने के लिए रेडी था उसके पास एक गॉगल और स्पेर है इससे वो फिश को मार कर लेकर आता है उसने एक जगा पर देखा तो वहाँ पर जैक जखमी होकर पड़ा हुआ था वो अपने साथ उसे लेकर आता है जेनिफर जैक को देकर बहुत खुश थी उसे लगा था कि उसकी डेट हो चुकी है वो उसे पानी बिला दिये ज़रा कनफर्ड कर दिये उसके पास जैक सोग गया था जैक जब नीन से जगा तो जेनिफर और मैनियोल को उसने एक साथ हैंग आउट करता हो देखा उसे इन बर शक आता है जैक ये पास लाइटर भी था तो उसने आग लगा ली इनका फायर का बहुत बड़ा प्रॉलम अब सॉल हो चुका है जैक जेनिफर और मैनियोल से कहता है तुम दोनों बहुत ही बीजी थे ये शेड विकरा तुमने बहुत अच्छी सी बना ली है इसके बाद मैनियोल यहा से चला गया तो जैक जेनिफर से कहता है क्या तुम दोनों की बीच में कुछ हुआ बहुत दिनों तो तुम दोनों अकेले ही थे जेनिफर कहती कुछ भी बात मत करो इसा कुछ भी नहीं हुआ है जैक इस बात को जाना ही नहीं दे रहा था तो जैनिफर गुसे में स्विम के लिए चली गई वो वापस आने पर उससे हो सौरी कहता है वो कहता है कि मैं जरब बीमार हो इसलिए इस सब चीज़े बोल रहा था नेकसिन में हम देखते हैं कि जैक बहुत ही फ्रेस्टेटेड था उसे पानी बीने के लिए ओकोनर वाटर भी मिल नहीं रहा था उसे लगता है बोट का एक्सिडन्ट हुआ इसके पीछे मैनियोली था मैनियोला फिश पकड़ने के लिए जाने वाला था तो जैक जैनिफर से कहता है उसके पास गौगल कैसे है जब बोट डूब रही थी तब उस वक्त उसने गौगल कैसे लिया जैनिफर कहती है तुम ऐसे ही शक ले रहे हो ऐसा कुछ भी नहीं है जैक को भी भी लगता है जैनिफर और मैनियोल का अफेर है मैनियल अफिश लेने के लिए जा रहा है तो जैक कहता है तुम भी उसके साथ जाओ उसे ज़रा शान्ती जाईए मैनियल अंडर वाटर जाकर एक फिश पकड़ कर लाया वो जैनिफर से कहता है तुम भी अंदर जाकर देखो अंदर उसने देखा तो बहुत सारे शाक्स थे मैनियल इस पर बहुत असा यह जब किनारे तगाए तो मैनियल का सब सामार उठा कर जैक ने अपने लिए ले लिया था मैनियल को इस पर गुसा आ गया और वो कुछ भी बोलता नहीं जैक ने मैनियल का शेल्टर भी अलग कर दिया है जैक जैनिफर से फिर से पुछता है तुम्हारे बीच में हुआ क्या है जैनिफर कहती है तुम सब कुछ इमेजिन कर रहे हो हमारे बीच में कुछ भी नहीं है जब बात में Jennifer और Manol hangout करे थे तो Manol उससे पूछता है किसका problem क्या है Jennifer कहती है योसे लगता है कि हम दोनों का अफेर चल रहा है Manol कहता है तो हमें अफेर कर लेना चाहिए इसी blame लेने में क्या benefit है Jennifer इस बात को seriously नहीं लेती थोड़ी देरे बात Jack भी इनकी पास आया Jennifer ने Jack से कहा Manol एक engineer है Jack Manol का मज़ा लेता है कहता है अगर तुम engineer हो तो boat पर क्यों काम कर रहे थे Manol इस पर बहुत गुस्साओक है वो कहता है तो मुझे ऐसे बात नहीं कर सकते यहाँ पर मेरी वज़े से तुम जिंदा हो Jack कहता है मुझे तुमारी कोई भी जरूद नहीं है तो अपना देखो और मैं अपना अपना देख लूँगा Manol इन्हें फीश वगरा लाकर देता था अब इनके खाने भी ने की प्रॉल्म हो जाते जैक कुछ ना कुछ तो ढूड़ने की कुशिश करता है पर सही से कोई भी ढूड़नी पाता मैनोल की तरह अंडर वाटर जाकर वहाँ से वो फीश नहीं ला सकते क्योंकि उनके पास कॉकल नहीं है मैनोल अच्छे से फीश पकड़ता है वो अच्छे से खाना खाय रहा था जेनिफर को बहुत ज़्यादा भूग लगी थी वो भी उसके पास आई मैनुल कहता है अगर तुम चाहो तो ये खा सकती हो जेनिफर कहती है कि जैक को बहुत बुरा लगेगा मैनुल कहता है उसे पता भी नहीं चलेगा उसे प्रॉमिस करता है कि उसे नहीं बताएगा ये उसके पास बेटती है तो मैनुल मजाग में कहता है खाने के बदले मुझे किस देना जेनिफर फिर से इस बात को इगनूर कर देती है इन्होंने बाते की और जाते वक गाल पर किस करकर वो चली गई मैनुल कहता है नेक्स टेम में बड़ा सा फिश लाऊंगा येनि मुझे सही से किस मिल पाए जेनिफर इस पर हस देती है थोड़ी देर बाद जैक फिर से वापस आया उसने बहुत ही छोटे छोटी फिश लाए होए थे इसे ओ खा भी नहीं सकते है मैनुल इसे देखता है और कहता है कि वो पॉईजननस है जैक ने फायर के पास एक स्टिक दीखी चाहा पर फिश था वो जेनिफर को कंट्रेंट करता है तो उसे पता चल जाता है कि मैनुल का खाना इसने खाया है उस पर बहुत गुस्सा हो गया जैक को बुरा लगा तो सही से खाना ढुणना वो फिगर आउट कर लेता है एक दिन यही फिशिंग वो कर रहे थे तब ही मैनुल उसे अपने टेंट के पास दिखा मैनुल के पास फायर नहीं है तो जैक की फायर वो स्टील कर रहा था इस कोशिश में जैक की फायर भी बुझ गई थी जैक इस पर बहुत जादा गुस्सा हो गया ये दोनों फिर जगड ने लग जाते जैक कहता है तुमने जान बुझ कर शिप को आग लगाई थी मैनुल कहता है कि कुछ भी मत बोलो मैं तुमारे साथ यहाँ पर फसना नहीं जाता था जैक कहता है तुम जैनिफर को पाना जाते थे इनका जगड़ा खतम हुआ नेक्स डे जैक मैनुल का गॉगल चुरा लेता है वो फिशिंग करने के लिए गया मैनुल जब उठा तो जैनिफर कोई देख रहा था जैनिफर कहती है इस तरीके से मत देखो मैं तुमारे फ्रेंड नहीं बन सकती है मैनुल कहता है मुझे तुमारा फ्रेंड से कुछ जादा बनना है जैनिफर उसका कुछ भी नहीं सुनती वो जा रही थी तब मैनुल ने रियलाइस किया कि उसका गॉगल जैक लेकर गया है वो बहुत गुसा हो गया अब जाकर जैक को मारने वाला था पर जैनिफर उसे रोक रही थी गुसे गुसे में उसने जैनिफर कोई बकड लिया एक दोनों करीब आ गए थे तो यही पर इंटिमेट हो गए जैनिफर कहती है इस बारे में उससे कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए मैनुल कहता है अगर तुम चाहो तो मेरे साथ रह सकते हो जैनिफर जैक के साथ ही रहना चाहती है उसने मैनुल से प्रामिस लिया कि वो कुछ भी नहीं बोलेगा मैनुल कहता है इस तरीकी की बाते पता चल जाती है जैनिफर पूछती है तुमने फिर यह किया क्यो वो कहता है वे तुमसे प्यार करने लग गया हो थोड़ी देर बार जैक फिर से वापस है इस बार उसने प्रापर फिश पकड़ कर लाया है तो बहुत खुछ था जैनिफर कहती है तुम्हें उसके गॉगल चुराने नहीं चाहिए थे वो बहुत गुसा था जैक कहता है अगर वो गुसा था तो फिर क्या? जैक मैनुल की तरफ देखता है तो स्माइल कर रहा था जैक जैनिफर इसे पूछता है अगर वो गुसा था तो फिर क्या हुआ? जैनिफर कुछ भी नहीं बोली तो उसे पता चल गया कि वो दोनों इंटिमेट हुए थे उसे पूछ लेता है पर फिर भी जैनिफर कुछ भी नहीं बोलती वो बहुत जादा डिस्टरब हो गया उसने कहा हम दोनों की बीच में आप कुछ भी नहीं है जैनिफर के बाल पकड़ कर उसे घसीट तो यह लेकर जाकर मैनुल के पास उचोड़ देता है मैनुल नहीं उसे सहारा दिया कहा कि उसे अब जाने दो जैक अब आइलन्ड के दूसरे साइड पर जाकर रहने लग गया यहाँ बर जो भी कच्रा पड़ा हुआ था इन सब जीजों को उसने यूज किया अपने लिए भी एक गॉगलो बना लेता है जिसे वो फिशिंग कर सके जब वो आइलन्ड पर आया था तो ज़रा आउट आफ शेप था अब उसने फेस से बॉड़ी बना ली है एक दिन जैनिफर को जैक दिखा ही नहीं तो वरी कर रही थी मैनुल कहता है तो अब भी उसके बारे में क्यों वरी कर रही हो उसके बात छोड़ दो हम ज़रा एंजॉय करते है हम डांस कर सकते है जब दोनों डांस कर रहे थे तो जैक इन्हें दूर से देख रहा था एक दिन जैक को पानी में डूबी हुई पोर्ट मिली उसे खीच कर किनारे तक लेकर आया जैनिफर और मैनुल ने देखा वो भी उसके पास गए वो कहता है हम तुमें हेल्प कर सकते है इस बोर्ट को बील्ड करने के लिए जैक कहता है मुझे कोई भी हेल्प की ज़रुवत नहीं है जैनिफर इस पर गुस्ता हो गई वो कहती है वो ऐसे भी तुमने कोई भी जिसका भी शेयर नहीं की थी जैक थोड़े टाइम में इस बोर्ट को सही से बना लेता है जिस्तों सेल कर सके मैनुल को लगता है कि अगर जैक वेसे ही गया तो उसकी डेथ हो जाएगी वो सही सेल नहीं कर पाएगा यही बात वार्न करने के लिए जैनिफर जैक के पास गई वो गहती है कि तुम्हें पता भी है कि किस डारेक्शन में जाना है जैक समार्ट था तो उसे सब कुछ पता था उसे सेलिंग भी आती थी उसे कहता है कल सुबा में निकलूंगा एक दिन में किनारे तक पहुँच भी जाऊंगा जैनिफर इससे सोचने लग जाती है जैक कहता है अगर मेरे साथ आना है तो फिर से मेरी बंझाओ इस सुनकर जैनिफर वहाँ से चली गई रात में जैनिफर और मैन्योल इसी चीज के बारे में बात कर रहे थे मैन्योल कहता है के जाधा टेंशन मतलो चलो हम स्विम के लिए चलते यह swim करते हुए पानी में ही intimate हो रहे थे इस अब देखकर जैक बहुत ही जेलस हो गया पानी में जेनिफर मैनुवर से गहती है हमें उसकी बोट छुरा लेनी चाहिए मैनुवर कहता है अगर उसने रेजिस्ट किया तो हम क्या करेंगे जेनिफर गहती है हम उसे मार डालेंगे पहुच गये जेक जब यह देखता है तो हसने लग जाता है जेनिफर और मैनुवर आगे आ चुके थे पर बोट में होल था अचानल से पानी भरने लग गया यह पानी में एक दो किलोमेटर आगे थे तुने सब कुछ स्विम करकर जाना पड़ा जेनिफर किनारे तक जेनिफर जैक को रोक रही थी मैनुवर जल्दी से स्विम करते हुए वहाँ से दूर चला जाता है रात में हम देख सकते हैं जैक ने जेनिफर को पान कर रखा था मैनुवर की मिलने के बाद वो इन दोनों को मार डालेगा जेनिफर के पास हो आया कहता है तुम इस तरह से बंदी हुई हो मैं तुमारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ यही बाते करते करते मैनुवर पीछे से उस पर हमला कर देता है इन दोनों की बहुत टफ फाइट हुई दोनों हर्ट हो चुके थे तो जल्दी से वहाँ से भाग जाते है मैनुवर को चोट लगी थी तो जेनिफर चोट पूच रही थे उसे कहती कि हमें कई छुप जाना चाहिए मैनुवर कहता है अब मैं उससे फाइट करूंगा चुपना नहीं जाता जैक सब सब पेर विगरा रेडी करकर मैनुवर को हंड कर रहा था तो जंगल में सब जगा पर ढूंटा है तो उपर से ब्लड गिरा म जैक को पता चल जाए कि मैनुवर कहा है मैनुवर की गल्फरेंड अल्टिमेटली उससे बदला ही लेना चाहती थे मैनुवर जैनिफर ये दुनों जैक पर उपर से गुद गए जैक ने मैनुवर को बहुत इंजोर कर दिया जैनिफर जैक से लड़ रही थी जैनिफर के पेर था जो मैंने उनके पेट में घुश गया इससे उसकी डेथ हो गए उसने ये सब करवाया है अब मूवी में एक साल बीच चुका है आज तक जैनिफर और जैक ये दोनों इसी आइलंड पर फसे होए थे इनकी बीच में सब चीज़े नॉर्मल हो गई थी एक दिन इस आइ लेकर जाती है जैक फिशिंग कर रहा था तो उसे इसके बारे में पता ही नहीं जैनिफर उन लोगों के साथ आगे चली गई थी जैक ने देखा और उन्हें वो आवाज लगाने की कोशिश करता है पर कोई भी उसे सुन नहीं पाया जैनिफर भी उसे पनिश्मेंट वही छ मैनुल तो पहले से कैरेक्टर लेस था जैनिफर के साथ मिला और जैक को यही इसे आइलन पर छोड़ कर जाने वाला था जैक पहले से इन पर शक करता था जब उसे अफेर के बारे में पता चला तो उसे इने छोड़ देना चाहिए था उसने रिवेंज लेने का सोचा इसी वज़े से चीज़े complicated हो कई इस movie में कोई भी character सही नहीं था सब सिर्फ उनकी basic instinct पर ही act कर रहे थे जो सबसे गलत है इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इससे like कर दीजेगा बहुत जारी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल इंडिशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम विर से मिलेंगे और एक निम्मूग के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया